हाई फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम लोग वीकली करेंट अफियर स्कूल डिसक्स करने वाले हैं लास्ट वीक में जो भी कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए हैं जो भी इंपॉर्टेंट घटनाए हुई हैं उसको हम लोग MCQ format में डिसक्स करेंगे और MCQ के साथ साथ उस question से related important facts और important information भी इस वीडियो में डिसक्स करेंगे तो अगर आप किसी भी competitive exam की तियारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए है वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले मेरा नाम है अकाश और आप देख रहे हैं backbenchers guru अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लिजे साथ इसाथ notification का bell icon प्रेस कर लिजे ऐसे ही current affairs और general knowledge videos के लिए तो सीधा आते हैं first question पे what is the theme for 16th प्रवासी भारतिय दिवस 2021 तो प्रवासी भारतिय दिवस 9 जन्वरी को मनाया जाता है 9th of January को ये क्यों मनाया जाता है इसके पीछे एक interesting fact है interesting event है क्योंकि 9 जन्वरी को ही महात्मा गांधी ऐफरीका से इंडिया आया थे 9 जन्वरी 1915 को 9th of January 1915 को गांधी जी एफरीका से इंडिया आय थे उसी को commemorate करने के लिए उसी को celebrate करने के लिए प्रवासी भारतिय दिवस मनाया जाता है 2003 से लेके 2015 तक ये हर साल मनाया जाता था 9 जन्वरी को लेकिन 2015 के बाद से ये हर 2 साल में एक बार मनाया जाता है तो इस बार का थीम क्या था प्रवासी भारतिय दिवस का इस बार का थीम था contributing to आत निर्भर भारत में युगदान इस बार के प्रवासी भारतिय दिवस यानि 16th प्रवासी भारतिय दिवस का थीम था तो आत निर्भर भारत 12 माई 2020 को प्रधान मंतरी ने अपना एक विजन एनाउंस किया था Self Reliant India का यानी आत निर्भर भारत का जो भी West Week महामारी के वज़े से supply chain में disruption आया था तो उससे भारत को future में कैसे बताया जा सके और इंडिया को आत निर्भर कैसे बनाया जा सके इसलिए आत निर्भर भारत मिशन की सुरुवात की गई थी तो ये काफे important है इसलिए इस बार का theme है contributing to आत निर्भर भारत और प्रवासी भरतिय दिवस को Ministry of External Affairs organize कराती है इस बार का summit virtual हुआ था pandemic की वज़े से और इस बार के chief guest कौन थे इस बार के chief guest थे सुरी नाम के राश्टरपती चंदरिका प्रवासी भरतिय दिवस के chief guest कौन थे Chief guest is चंदरिका प्रवासी भरतिय दिवस जो की सुरी नाम के president है तो ये काफी important हो जाता है प्रवासी भरतिय दिवस अब आते हैं next question पे next question पे आते हैं world's largest floating solar energy project is to be constructed in which of the following state दुनिया का सबसे बड़ा floating solar energy project किस राज में बनने वाला है तो ये बनने वाला है मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में दुनिया का सबसे बड़ा floating solar energy project बनने वाला है 2022 देश तक ये operation में आ जाएगा और इसकी capacity होगी 600 megawatt की तो 600 megawatt की capacity वाला world's largest floating solar energy project मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में बनने जा रहा है ये किस नदी पे बननने जा रहा है ये नर्म के हिसाब से ये अपने आपको adjust कर लेगा ये design इस तरह से किया गया है कि आसपास के जितनी भी power की जरुवत है उसको ये पूरा कर सकेगा ये 410 million dollar का project है जिसको international finance corporation world bank और power grid जैसी संस्थाएं मिलके इसको offer कर रही है तो ये काफी important है दुनिया का सबसे बड़ा largest floating solar energy project ये मध अधिप्रदेश में बनने जा रहा है और इंडिया का पहला floating solar project कौन था ये comment section में बताईए next question पर आते है next question है H5N1 is a type of influenza virus is the cause of which disease H5N1 कौन से disease का कारण बनता है तो H5N1 अभी काफी चर्चा में है avian influenza का कारण बनता है avian influenza यानी bird flu तो bird flu का का कारण बनता है H5N1 और ये एक viral disease है तो इससे क्या होता है परक्षियों में severe respiratory disease होती है birds में और इससे birds से human में भी transmission हो जाता है mortality rate humans में काफी high है 60% के करीब की mortality rate है और इंडिया में recently काफी cases देखे गए है bird flu में केरला में बहुत जादा cases देखे गए है bird flu के और भी states में bird flu फैल गया है ये poultry industry को काफी effect करता है तो H5N1 avian influenza का कारण बनता है इसको bird flu के नाम से भी जाना जाता है और भी virus है जैसे H7N9 ये भी bird flu का कारण बनता है लेकिन H5N1 major है तो H5N1 bird से bird में फैलता है कभी कभी bird से human में भी फैल जाता है और human to human transmission भी होता है लेकिन उसके cases काफी कम है तो ये काफी चर्चा में है इसको ध्यान रखिएगा नेक्स्ट क्विस्चन पर आते हैं फिर which of the following statements about toyathon 2021 is correct रिसेंटली toyathon 2021 और्गनाईज कराया गया था उसके बारे में कौन सा statement इन में से सही है पहला statement है ideas for developing toys and games based on Indian ethos culture and value system ये statement सही है ये toyathon ministry of education और ministry of women and child welfare के दोरा organize किया गया है AICT से collaborate करके All India Council for Technical Education से collaborate करके और भी ministries इसमें सामिल है बहुत सारे ministries मिलके ये toyathon एक तरह का hackathon जैसा है जिसमें toys को based on Indian culture Indian culture पे best toys Indian folklore पे best toys को बढ़ावा देने के लिए toyathon 2021 को organize कराया गया था तो पहला statement इसलिए सही है major focus on conceptualizing new and innovative toys using local material which is economical, affordable, safe and environment friendly ये भी इसका मकसद है जैसे नए नए toy को conceptualize करना local material पे best होके क्योंकि बहुत सारे हमारे आप Chinese toys आते हैं Chinese खिलोने आते हैं तो उसको replace करने के लिए हमारा major focus होगा हम अपने देश से ही material use करके safe और eco-friendly environment में toys को design करें next आते हैं next option क्या है currently India's toy market stands at around 1.5 billion USD primarily dominated by import toys mainly 70-80% China ये भी statement सही है तो इस question का सारा statement सही है अभी क्या है situation इंडिया में खिलोनों का जादा से जादा खिलोने हम लोग चाइना से import करते हैं उसको हम लोगों को कम करना है अपने देश पे अपने value system पे अपने culture और tradition के इसाप से अपने toys को develop करना है next question पे आते हैं what is कियाचा and मालोफो sometime seen in news ये कियाचा मालोफो क्या है ये कियाचा और मालोफो ये है ancient name of लदाख लदाख का पुराना नाम है लेह लदाख का ये news में क्यों बना हुआ है क्योंकि लदाख demand कर रहा है काफी दिनों से कि उनको sixth schedule में जगह मिले अब Indian constitution का sixth schedule क्या है six schedule के हिसाब से चार राजियों के tribal groups को बहुत सारी autonomy मिलती है उनके land right को protect किया जाता है छटी schedule में आने वाले राजी कौन से है असाम, मिघालिया, मिजोरम, त्रिपुरा इन चार राजियों में जो tribal communities हैं उनको काफी सारी autonomy मिली हुई है उनके land rights को protect किया जाता है तो लदा लदाख की बहुत दिनों से demand है कि उनको भी six schedule में जोड़ा जाए क्योंकि 2019 में जम्मू एंड कस्मीर को pifurcate करके लदाख union territory और जम्मू एंड कस्मीर union territory में बदल दिया गया था और लदाख union territory की ये demand थी और लदाख union territory का लदाख का ले लदाख का पुराना नाम ancient civilization में कि क्या चा ये फाहिन इसको बोलते हैं क्या चा फाहिन और ये मालोपो ह्यून सांग बोलते हैं फाहिन किसके रेन में आये थे फाहिन चंद्रगुप्त विक्रामादिति के रेन में आये थे ये ancient name है लदाख का ये ध्यान रखिएगा next question पे आते हैं लासी यानी LASI report is released by which of the following ministry तो LASI क्या है LASI है longitudinal aging study of India wave 1 तो इसका full form है आप अपने screen पे देखो longitudinal aging study of India wave 1 report ये जारी करता है ministry of health and family welfare तो इस ministry of health and family welfare ने ये report जारी की है अब ये report क्यों जारी की है ये report एक national survey के जैसा है scientific investigation होता है health का economic और social determinants का और जो भी aging population है इंडिया में नाम से ही पता चल रहा है aging population पे study की जाती है तो इंडिया में ये देखा गया है इस report से ये पता चला है कि 3% annual growth हो रहा है elderly people में मतलब 60 से जितने भी जादा के लोग हैं उनमें हर साल 3% की बढ़ोत्री हो रही है और 2050 में 60 प्लस वाले लोगों की संख्या इंडिया में 31 करोड के आसपास हो जाएगी 319 मिलियन के आसपास हो जाएगी मतलब 31.9 करोड के आसपास जो कि 2011 की census में 103 मिलियन के पास था मतलब 10 करोड के आसपास था तो हमारे देश में elderly population बढ़ने वाला है population growth पे एक specific video कर रहा है आई बटन में आप जाके देख सकते हैं तो यह जो longitudinal aging study of India wave 1 report है यह ministry of health और family welfare जारी करता है इसमें aging population जैसे 45 प्लस, 60 प्लस, 75 प्लस उन लोगों के social economic condition को, health condition को यह report discuss करता है यह ministry of health ने international institute for population sciences मॉंबई के साथ मिलके जारी किया है फिर आते हैं next question पे दिपोर बिल दिपोर बिल is a fresh water lake located in which of the following state or union territory तो दिपोर बिल एक fresh water lake है, एक रामसर साइट भी है कौन से स्टेट में है? तो असाम का एक मात्र रामसर साइट है दिपोर बिल चर्चा में क्यों रहा था? चर्चा में इसलिए रहा था कि वहां की district authorities दो थी उन्होंने community fishing मना कर दिया community fishing को दिपोर बिल में बंद किया जा चुका है district administration के द्वारा किसलिए? क्योंकि इस lake का over exploitation हो रहा था और ये wetland shrink कर रहा था तो wetland रामसर साइट भी है और रामसर साइट इसलिए है कि wetlands of international और national importance है इंडिया में total कितने रामसर साइट है? कॉमेंट सेक्षन में आप बता सकते हैं अभी currently how many रामसर साइट आर देर इन इंडिया? रामसर साइट पे बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं वो भी description में मिलेगा या i button पे मिलेगा आप जाके देख सकते हो तो Assam में है दीपोर बिल, Freshwater Lake है, रामसर साइट है यहाँ पे आपको Siberian crane, Asian elephant, Siss Lake के आसपास आपको देखने को मिलेंगे और इसमें Community Fishing को बंद कर दिया गया है, इसलिए यह चर्चा में रहा था Next question पे आते हैं, 8th question, 8th question क्या है? Recently India has signed a deal with a firm of Argentinian, इंडिया ने हाल में ही Argentinian की एक company के साथ deal sign किया है, वो किस पे deal sign किया है? वो deal sign किया है, काफी important है exam district हों से, ध्यान से सुनियेगा Exploration and Production of Lithium, Lithium का Exploration और Lithium के Production के लिए इंडिया की company काबिल, काबिल का full form है, खनीज, विदेश, इंडिया लिमिटेड और अर्जेंटीना की एक company है उसके साथ deal sign हुआ है इंडिया का Lithium Exploration और Production के लिए इंडिया को Lithium की काफी ज़्यादा जरूरत है, अब Lithium का काम क्या है? Lithium जो batteries होती है, वो काफी important होती है और इंडिया electric vehicle बनाने के लिए काफी दिनों से Lithium की तलास कर रहा है और इंडिया में Lithium उतने ज़्यादा मात्रा में पाया नहीं जाता है और इंडिया को China पे depend होना पड़ता है तो उसी को देखते हुए, इंडिया Lithium की तलास में Argentina के साथ deal sign किया है और रिसेंटली, चिली और वॉल्विया जैसे देशों में इंडिया Lithium की खोज के लिए Lithium की exploration के लिए नजर बनाये हुए है अर्जेंटीना, चिली और वॉल्विया ये Lithium producing country है काफी जादा Lithium यहाँ पे है तो इसलिए इंडिया की company खनीज बिदेश इंडिया लिमिटेड और अर्जेंटीना की company इन दोनों के साथ M.O.U. हुआ है और Lithium इसके बाद explore किया जाएगा और produce किया जाएगा ये काबिल के बारे मैं जान लीजे खनीज बिदेश इंडिया लिमिटेड ये अगस्ट 2019 में incorporate किया गया था इसमें तीन है नालको, National Aluminium Company, हिंदुस्तान कॉपर और Mineral Exploration Company ये सब strategic investment है इंडिया का और इंडिया का जो electric mobility mission है उसके तहट इंडिया में FAME योजना चल रही थी FAME योजना क्या है FAME योजना यानि Faster Adoption and Manufacturing of Hybrid Electric Vehicle इंडिया में electric vehicle बनाने के लिए FAME mission की FAME scheme के सुरवात हुई थी ये FAME 1 2015 से 19 तक चला अब FAME 2 के तहट electric vehicles को बढ़ावाद दिया जाएगा तो ये इंडिया की काफी एक flagship scheme है और इंडिया lithium के भंडार के लिए आपके smartphone में आपके mobile phone में जो battery होती है वो भी lithium ion batteries होती है वो lithium से चलती है तो lithium बहुत ज़ादा ज़रूरी है इंडिया के electric vehicle manufacturing के लिए और भी इंडिया की energy demands के लिए तो इंडिया ने अर्जेंटिना के साथ M.O.U. sign किया है exploration and production of lithium के लिए next आते हैं इसी से related है which country has the largest lithium reserves in the world किस देश के पाथ दुनिया में सबसे ज़्यादा lithium का बंडार है तो इसका answer होगा चिली दुनिया में सबसे ज़्यादा lithium का बंडार चिली के पास है लेकिन अगर आपसे कोई भी पुछेगा production तो production हर साल change होते रहता है 2019 में सबसे ज़्यादा lithium प्रोडियूस किया था Australia ने और second फेता चिली लेकिन सबसे ज़्यादा बंडार कहा है लिथियूम के तो चिली है पहले position पे चिली में करीब 86 लाख metric trend लिथियूम का भंडार है फिर आता है Australia फिर आता है Argentina ठीक है तो चिली ऑस्ट्रेलिया और Argentina ये top लिथियूम के reserves वाले countries है तो आपसे कोई भी पुछे ये exams में पूछे जाते है कि which country has the largest लिथियूम reserves in the world तो आपका answer होगा फिर आते हैं next question पे ये भी काफी चर्चा में था which of the following were part of JCPOA agreement signed with Iran joint comprehensive plan of action इरान और permanent 5 प्लस 1 देसों के बीच हुआ था ये P5 देस क्या है P5 देस है permanent 5 जो security council में permanent member है अगर आपने last वाला current office last वाले week का नहीं देखा है वो भी मैंने explain किया था ये P5 है क्या तो इसमें जो भी security council में 27 अदसे हैं और जर्मनी एक extra देस था इसके और इरान के बीच में एक joint comprehensive plan of action Obama administration के दोरान sign हुआ था इसके बाद जब Trump administration आया उसके बाद USA इस agreement से बाहर हो गया था और recently International Atomic Energy Agency International Atomic Energy Agency की खबर है कि इरान अपने nuclear enrichment को बढ़ा रहा है इरान uranium enrichment को बढ़ा रहा है अपने fordo plant में ये काफी important news थी और इससे related है ये question इन में से कौन से देस इरान के साथ deal sign किये थे तो जर्मनी था US था, France था क्योंकि P5 में US, UK, France, China और रसिया आते हैं, तो ये 5 देस ये सारे देस इसके part थे तो इसका answer हो जाएगा all of the above तो जितने भी permanent 5 member थे और Germany, सारों ने मिलकर इरान के साथ ये deal sign किया था जिसके बाद Trump administration के दौरान उन्होंने अपने आपको बाहर ले लिया अब आते हैं next 11th question पे सागरमाला seaplane services is initiated by which of the following तो ये start किया है सागरमाला seaplane services ministry of ports, shipping and waterways तो सागरमाला seaplane services क्या है, इसके तहत बहुत सारी roots पे seaplane service की सुरुवात की जाएगी water body से plane take off करेगा और water body पे ही land करेगा हाल में ही आपको याद होगा प्रधानमंत्री मोदी ने केवडिया से सागरमाला seaplane service की सुरुवात की गई थी और इसके बाद ये बहुत सारे अन्य जगों पे ये start किया जाएगा जिससे की transportation में सुविधा होगी और tourism को attract किया जाएगा सागरमाला seaplane services से, तो ये काफी important हो जाता है, तो इसकी सुरुवात ministry of ports, shipping and waterways ने की है, next question पर आते है who assumed the charge of DG CISF recently, director general of central industrial security forces का charge किसने लिया है तो recently सुबोध कुमार जैसवाल ने DG CISF का charge लिया है exams में काफी पूछता है सुबोध कुमार जैसवाल इससे पहले Mumbai police के director general थे अब उन्होंने CISF का DG का charge लिया है और CISF किसके अंडर में आता है ministry of home affairs के अंडर में आता है तो इस काफी important है next आते है, science and tech का सवाल है और science and tech का importance हर competitive exam में बढ़ता जा रहा है खास कर कि UPSC जैसे exam में हर साल काफी questions science and tech से पूछे जाते है तो next question है which of the following statements about quantum computing is correct quantum computing, quantum computers, artificial intelligence यह सब favorite topic हो गया है असकल examination का तो quantum computing के बारे में कौन सा statement सही है पहला statement दिखते है superposition and entanglement is used to perform computations बिलकुल सही है quantum computing में superposition और entanglement का use होता है ठीक है, दूसरा statement है Google has claimed quantum supremacy in 2019 तो यह भी statement सही है तो बोथ statement 1 and 2 are correct अब थोड़ा सा और जानते है quantum computers के बारे में तो जैसे normal computer bits पे काम करता है 0 और 1 पे या तो 0 होगा या 1 होगा मतलब off या on लेकिन quantum computer qubits पे काम करता है ठीक है, अब qubits क्या होता है यह 0 और 1 को superpose करके एक नया energy state 0 और 1 के बीच का create करता है इसी को superposition बोलते है मतलब अगर आप 2 musical notes को एक साथ बजाओगे तो आपको दोनों का combination सुनाई देगा तो एक बार में 0 और 1 का combination का bits भी हो सकता उसी को quantum bits या qubits बोलते हैं, तो यह तो हुआ superposition दूसरा है entanglement entanglement मतलब complexity अगर एक particle एक state या एक energy state से ज़ादा है जिससे कि उसका पता नहीं चल पा रहा है कि वो कहा है, इसलिए उसको entanglement करते हैं कि पता नहीं लग रहा है कि क्या है तो superposition और entanglement को यूज़ करके quantum computers बनते हैं और google ने 2019 में quantum supremacy quantum supremacy काफी important quantum supremacy का मतलब है कि जो भी normal super computer super computer की बात कर रहा हूँ वो उसको कर नहीं पा रहा है था उस calculation को, उसको quantum computer ने कुछ ही मिंटों में कर दिया तो quantum computer supreme हो गया तो quantum supremacy google ने achieve कर लिया था 2019 में ऐसा google claim करता है तो दोनो statement सही है तो quantum computers पे भी एक video और i button में आप जाके देख सकते हैं इसको news में रहने का कारण क्या है ये news में इसलिए है क्योंकि recently इंडिया की company विपरो और इसराइल की university तेल अभी इन दोनों ने memorandum of understanding sign किया है in research in quantum computing तो इन दोनों institutions के बीच ये collaboration होगा और वो दोनों मिलके quantum computers में quantum computing में research करेंगे अब आते हैं 14th question पे 14th question क्या है who is the author of the book वाहना master class तो ये book काफी चर्चा में रहा था recently क्योंकि इसको एक foreign writer ने लिखा है इसको लिखा है Alfredo Covelli जो की एक Italian writer है Italian film maker भी है film producer भी है तो इन्होंने ये book लिखा है ये book किस पे बेस है ये book है Lord Ganesha पे तो Lord Ganesha की जो सवारी है मूशक और इसमें चार मूशक की कहानी है फोर मौस की कहानी है और उनकी जर्नी की कहानी की कैसे वो गनेश भगवान की सवारी बनना चाहते हैं तो ये वाहना master class काफी चर्चा में रहा है ध्यान रखेगा अलफ्रेडो कौवेली के द्वारा बच्चों के लिए लिखी गई किताब है नेक्स्ट और लास्ट कुश्चन पे आते हैं विच सेक्शन ऑफ वेस्टन डेडिकेटेट फ्रेट कॉरिडोर वास रिसेंटली इनागरेटेट बाई पीएम नरेंद्र मोदी लास्ट वीक के करेंट अफेस वाले वीडियो में हम लोग इस्टन डेडिकेटेट फ्रेट कॉरिडोर को डिसकस किये थे इस्टन डेडिकेटेट फ्रेड कॉरिडोर में भावपूर और खुर्जा सेक्शन को प्रधान मंत्री मोदी ने इनागरेट किया था लेकिन हाल में ही वेस्टन डेडिकेटेट फ्रेड कॉरिडोर के एक सेक्शन को इनागरेट किया है वो सेक्शन है रिवाडी और मदार के बीच रिवाडी और मदार ये वेस्टन डेडिकेटेट फ्रेड कॉरिडोर में आता है Western Dedicated Freight Corridor और Eastern Dedicated Freight Corridor क्या है आप अपने स्क्रीन पे देखो इस मैप में Eastern Dedicated Freight Corridor पंजाब के लुधियाना से कोलकता के दानकुनी तक और Western Dedicated Freight Corridor UP के दादरी से लेके मुंबई के जवाहर लाल लहरू पोट तरश तक है तो ये काफी important है इंडिया के shipping industries के लिए और जिस भी route से ये पास होते हैं Freight Corridor तेज गती से माल गाणियां चलेगी तेजी से shipping होगी raw material का supply तेज होगा इससे आस पास की industry को फायदा होगा तो Western Dedicated Freight Corridor में रिवाडी से मदार का जो 306 km का section है हरियाना राजस्थान के बीच ये inaugurate किया गया है प्रधानमंत्री मोधी के दोरा तो इससे NCR हरियाना राजस्थान के जो industries हैं उनको फायदा होगा Freight Corridor को specially designed किया गया है ताकि तेज गती से माल गाणियां चल सके और जो congestion होता था traffic का जो पट्रियों पे या फिर railway network पे वो कम किया जा सके और ज्यादा load carry किया जा सके ये आप अपने screen पे देखो ये double sack long hole containers के तहत सामान को test किया जा रहा है तो ये काफी अच्छी news है इन जगहों की industries के लिए तो रिवाडी और मदार के बीच western dedicated freight corridor के 306 km का उधगाटन किया गया है प्रधानमंत्री मूदी के दौरा तो होप करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा ऐसे ही current affairs देखने के लिए चैनल को subscribe करें वीडियो पसंद आया हो like जरूर करें मिलते हैं किसी next वीडियो में अगर last वाला current वीडियो नहीं देखा है वो भी आप देख सकते हैं मिलते हैं किसी next वीडियो में त हैं